नमस्कार दोस्तों, अमित की रेमेडीज़ में आप सबका एक बार फिर से स्वागत करता हूं। आज के इस video में हम बात करने वाले हैं तीन ऐसी जगह जहां पे अगर तिल है किसी के भी, फिर चाहे वो मेल हो या फीमेल हो, तो सबसे इसमें अलग-अलग भेद हैं। फॉर एग्जांपल कि अगर किसी महिला के इन तीन जगह पे तिल है तो वो तिल ये बताता है कि ये महिला जो है वो बहुत ज़्यादा प्यार करने वाली होती है, सच्चा प्यार करती है। जीवन में कितने भी धोखे खुद खाए हों उसने, लेकिन ऐसी महिला आपको सच्चा प्यार ही देती है, सच्चा partner आपका वो बनती है। ऐसे और सेम चीज़ अगर तीन ऐसी जगह जहाँ पे पुरुषों के शरीर पे तिल हो तो वो पुरुष भी, वो इंसान भी सच्चा प्यार करने वाला, सच्चा साथी बनता है। वो पुरुष बहुत इमोशनल होते हैं, ऐसे लोग दूसरों की फीलिंग्स, इमोशंस की कदर करते हैं। कहने का मतलब ये है कि अगर आपके partner, आपको ऐसा partner मिल जाए जिसके बॉडी में इन तीन जगहों पे तिल है, तो आप समझ जाइए कि आपको सच्चा प्यार करने वाला इंसान मिल गया है, सच्चा जीवन साथी मिला है, सच्चा लाइफ partner मिला है और आप उस इंसान को कभी भी खोना मत। तो चलिए शुरू करते हैं और सबसे पहले महिलाओं के बारे में बताता हूं कि वो तीन जगह कौन से हैं जिससे पता चलेगा कि वो सच्चा प्यार करने वाला इंसान है। आपके लिए सबसे पहले महिला के बारे में मैं आपको बताता हूं। तो सबसे पहला जो जगह है जहां पे महिलाओं के तिल अगर हैं तो वो आपका सच्चा साथी, सच्चा प्यार है। वो जगह है होंठ के ऊपर का तिल। अगर किसी महिला के होंठ के ऊपर काला तिल है, अगर किसी महिला के ऊपर होंठ के ऊपर आपको ध्यान देना है कि अगर आपके partner में, आ, आपके जो महिला partner हैं उसके होंठ के ऊपर अगर वो तिल है काला वाला, तो ऐसी महिला जो है वो बहुत ज़्यादा प्यार करने वाली होती है, सच्चा प्यार करने वाली होती है, बहुत ज़्यादा इमोशनल होती है। तो जो भी पुरुष ऐसी महिला से शादी करता है जिसके होंठ के ऊपर तिल है, तो वो पुरुष बहुत ज़्यादा सुखी, बहुत ज़्यादा खुश रहने वाला इंसान होता है। इतना प्यार मिलेगा आपको कि उनसे ज़्यादा प्यार करने वाला आपको कहीं नहीं मिलेगा। ऐसा partner होता है, ऐसी partner होती है, ऐसी महिलाएं जिनके होंठ के ऊपर काला तिल हो। अब सवाल है कि अगर काले तिल की जगह लाल तिल हो तो, तो ऐसी महिलाएं बहुत ज़्यादा शोषित होती हैं, बहुत ज़्यादा पीड़ित रहती हैं, उन्हें लोगों से धोखा मिलता है, फाइनेंशियली लोग यूज़ करते हैं, फिज़िकली लोग यूज़ करते हैं और फिर धोखा दे देते हैं। तो अगर लाल तिल है तो वो महिला के लिए वो बहुत ही बुरा साबित होने वाला है। लेकिन अगर किसी महिला के होंठ के ऊपर काला तिल है तो ये आपके लिए बहुत ही शुभ है, आपको बहुत ही लवेबल, लव केयर करने वाला partner, इमोशनल partner आपको मिला है, जिससे ज़्यादा प्यार आपको दुनिया में कोई नहीं कर सकता, सच्चा partner.
अब दूसरा जो तिल है वो अगर किसी महिला के नाभि से ठीक ऊपर या नाभि से ठीक नी, थोड़ा सा नीचे अगर तिल है, वो भी काला वाला, तो ये बहुत ज़्यादा शुभ होता है। और अगर लाल तिल भी है तो भी ये नॉर्मल है। ऐसा partner माना जाता है, कहा जाता है सामुद्रिक शास्त्र के अनुसार कि ऐसी महिला बहुत ज़्यादा प्यार करने वाली होती है। तो तीसरा तिल की बात करते हैं तो तीसरा तिल जो है वो महिलाओं के योनि के अग्रभाग पे हो या योनि के ऊपर हो तो निश्चित तौर पे ऐसी महिला बहुत ज़्यादा प्यार करने वाली होती है और बहुत ज़्यादा प्यार करती है। ऐसी महिलाएँ और आ, मतलब जो है बहुत ज़्यादा इमोशनल होती हैं, पूरी ईमानदारी से partner के साथ रिश्ता निभाती हैं, दिल से रिश्ता निभाती हैं। तो अगर जिस किसी के partner, महिला partner पे ये जो तीन तिलों के बारे में मैंने बोला, अगर ये तीन तीनों में से किसी भी एक जगह तिल है तो समझ जाइए कि आपका partner आपका सच्चा साथी है, आपको दुनिया में सबसे ज़्यादा प्यार करने वाला इंसान है और आप बहुत लकी हैं कि आपको वो इंसान मिला है। तो ये तो हो गई महिलाओं की बात। अब पुरुषों की बात करते हैं तो जानते हैं कि पुरुषों के कहाँ पे तिल हो तो वो बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं, सच्चा partner बनते हैं, सच्चा प्यार करने वाला partner बनते हैं। तो पहला है लेफ़्ट हैंड में कोहनी के ऊपर की तरफ, जैसा इस पिक में मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये देखिए, अगर इस लेफ़्ट हैंड के इस एरिया में किसी पुरुष के तिल हो तो वो बहुत ज़्यादा प्यार करने वाला partner होता है, लव केयर सपोर्ट देने वाला partner होता है, इमोशनल भी बहुत होता है। ऐसे लोग खुद खुद तो खुश रहते ही हैं, साथ ही दूसरों को भी खुश रखते हैं और खुश रखने की पूरी कोशिश भी करते हैं। लेकिन साथ ही कई बार ऐसा होता है कि ऐसे पुरुष अपने से बड़ी उम्र की महिला को पसंद करते हैं और साथ ही ऐसे पुरुषों के कई बार एक्स्ट्रा अफेयर भी रहते हैं। तो ये थोड़ा सा एक वीक पॉइंट आप कह सकते हैं। अदरवाइज़ ऐसे पुरुष बहुत ज़्यादा प्यार करने वाले, बहुत ज़्यादा सच्चा partner साबित होते हैं। दूसरा तिल अगर किसी पुरुष के अनामिका उंगली यानी कि रिंग फिंगर के ऊपर अगर तिल है तो वो भी काला तिल अगर है तो वो बहुत ज़्यादा प्यार करने वाला इंसान साबित होता है। इमोशनल फीलिंग्स को आपके समझने वाला इंसान होता है, आपके फीलिंग्स को, आपके इमोशंस को वो समझता है। पर अगर लाल तिल हो तो ऐसे लोग धोखा देते हैं, ये भी जान लीजिए। अगर काला तिल है तो आपसे ज़्यादा, आपको उससे ज़्यादा प्यार और कोई नहीं करेगा, लेकिन अगर लाल तिल है तो वो आपको धोखा ज़रूर देगा, इस बात का भी ध्यान देना है। तो ये हो गई। अब तीसरा तिल, अगर किसी पुरुष के ठुड्डी पे तिल हो, जैसा इस पिक में मैं आपको दिखा रहा हूँ इस एरिया पे, तो ऐसा इंसान बहुत ज़्यादा प्यार करने वाला होता है। पर अगर ऐसे लोगों को धोखा कोई देता है, कोई इग्नोर करता है, तो ये लोग उन लोगों को हमेशा के लिए दूर कर देते हैं, अलग कर देते हैं खुद से।
ऐसे लोग आपकी फीलिंग्स को, आपके इमोशंस को बहुत अच्छे से समझते हैं, उनकी कदर करने वाले होते हैं, आपकी कदर करने वाले होते हैं, आपके इमोशंस फीलिंग्स की कदर करने वाले होते हैं, सच्चा साथी साबित होते हैं। काला तिल हो या लाल तिल, इस एरिया पे काला तिल हो या लाल तिल, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ये बहुत ज़्यादा प्यार करने वाले लोग साबित होते हैं, बहुत अच्छा partner साबित होते हैं। ऐसे लोग खुद भी बहुत इमोशनल होते हैं और आपके इमोशंस को भी वो समझते हैं और बहुत ही किस्मत वालों को ऐसे जगह पे तिल वाले पुरुष partner के रूप में मिलते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो video को लाइक कर दीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा ताकि दूसरों तक ये इन्फॉर्मेशन पहुंच सके। साथ ही अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि मैं इस तरह के वीडियोस, इस तरह के इन्फॉर्मेशंस लाता रहता हूं आप सभी के लिए। तो ठीक है दोस्तों, आज के लिए तो इतना ही, मिलता हूँ अगले video में, तब तक के लिए टाटा।